मैं सुनील कुमार सिंह Kaimuredu में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण। तो चलिए देखते हैं मौर्य साम्राज्य का पतन कैसे हुआ।
मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों के बारे में जानना बहुत जरूरी है। मौर्य साम्राज्य भारतवर्ष के सबसे विशालतम साम्राज्यों में से एक था। कौटिल्य के दिशा निर्देश के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य ने इसकी नींव रखी थी। 232 ईसा पूर्व सम्राट अशोक की मृत्यु के पश्चात मौर्य साम्राज्य का पतन शुरू हो गया। यहाँ हम लोग मौर्य साम्राज्य के पतन का संक्षिप्त अध्ययन करेंगे और जो मुख्य कारण होंगे उनका हम लोग बारी बारी से अध्ययन करेंगे। मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों पर नज़र डाली जाए या फिर किसी भी साम्राज्य के पतन के कारणों का विश्लेषण किया जाए तो उसके मुख्य कारण उसके अयोग्य राजा या उत्तराधिकारी होते हैं। मौर्य साम्राज्य में भी यही हुआ। मौर्य साम्राज्य या मौर्य राजवंश के जो अंतिम राजा बृहद्रथ थे, उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने धोखे से उनका मौत का घाट उतार दिया और यहीं से मौर्य साम्राज्य का अंत हो जाता है। देखिए, अब हम आगे देखते हैं। मौर्य साम्राज्य में सम्राट अशोक एक ऐसे महान साम्राज्य हुए थे जिन्होंने इस साम्राज्य को कई गुना बढ़ा दिया था। उनके अंतिम दिनों से ही इस साम्राज्य के पतन की शुरुआत हुई थी और सम्राट अशोक की मृत्यु के पश्चात यह साम्राज्य बहुत तेज गति से टूट गया। उनके बाद जो भी शासक आए वे बहुत कमजोर थे। तो आइए अब हम देखते हैं आखिर क्या कारण थे। तो आइए अब हम देखते हैं मौर्यों के पतन के मुख्य कारण। नंबर एक, सम्राट के बाद कमजोर उत्तराधिकारी, मतलब अशोक के बाद जो भी उत्तराधिकारी आए वे बहुत कमजोर थे। नंबर दो, सुधारों के नाम पर ब्राह्मणों को आघात। नंबर तीन, विशाल साम्राज्य। नंबर चार, सेना पर खर्च। और नंबर पांच, प्रांतीय शासकों की नीति। अब हम आगे देखते हैं। नंबर छः, अशोक की अहिंसावादी नीति। नंबर सात, दूरस्थ राजधानी। नंबर आठ, पारिवारिक फूट। नंबर नौ, बौद्ध धर्म को महत्व। और नंबर दस, राष्ट्रभक्ति की कमी। तो ये मुख्य दस कारण हैं जिसके चलते मौर्यों का पतन हुआ। अब हम बारी बारी से आ, इनका अध्ययन करेंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी उपयोगी सिद्ध हो सकता है। तो आइए हम इसका अध्ययन करते हैं।
नंबर एक, सम्राट अशोक के बाद कमज़ोर उत्तराधिकारी। मौर्य साम्राज्य की स्थापना करने वाले चंद्रगुप्त मौर्य से लेकर के मौर्य साम्राज्य के तीसरे और मौर्य साम्राज्य के सबसे महान सम्राट अशोक के बाद इस साम्राज्य में कोई भी ऐसा उत्तराधिकारी राजा नहीं मिला जो कि इस साम्राज्य को आगे ले जा सके और इसकी सभी व्यवस्थाओं को सुचारू रूप से जारी रख सके। तो आप समझ सकते हैं क्या हुआ होगा। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं नंबर दो, सुधारों के नाम पर ब्राह्मणों को आघात। सम्राट अशोक खुले विचारों वाले थे। वह अंधविश्वास मिटाना चाहता था और राज्य में शिक्षा का विस्तार करना चाहता था। सम्राट अशोक को ब्राह्मणों का मित्र भी माना गया है और माना जाता था, लेकिन अशोक की मृत्यु के पश्चात ब्राह्मण मौर्य साम्राज्य के खिलाफ हो गए और धीरे धीरे मौर्य साम्राज्य का पतन होने लगा। चलिए अब हम आगे देखते हैं नंबर तीन, विशाल साम्राज्य। विशाल साम्राज्य को संभालने के लिए दूरदर्शी और मज़बूत राजा की ज़रूरत होती है, जो सम्राट अशोक के बाद मौर्य साम्राज्य के पास नहीं था। दूर दूर तक फैले प्रांतों में तैनात अधिकारी अपने आप को स्वतंत्र शासक मानने लग गए थे। उचित समय पर इन सरकारी अधिकारियों तक राजा की पहुँच नहीं होने की वजह से विशाल मौर्य साम्राज्य का पतन होने लगा। अब हम देखते हैं नंबर चार, सेना पर खर्च। सम्राट अशोक के समय मौर्य साम्राज्य में सेना और नौकरशाही पर राज्य की कुल आय का बहुत बड़ा हिस्सा खर्च किया जाता था। इसके अलावा कहते हैं कि सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म की शरण ली थी। इसी वजह से उन्होंने बौद्ध भिक्षुओं को बड़ी मात्रा में राशि अनुदान के रूप में भेंट की और इसी वजह से उसके साम्राज्य का खजाना खाली हो गया और सम्राट अशोक के अंतिम दिनों में मौर्य साम्राज्य को भारी वित्तीय संकट का सामना करना पड़ा था। मौर्य साम्राज्य के पतन के कारणों में यह भी एक मुख्य कारण है। नंबर पाँच, प्रांतीय शासकों की नीति। मौर्य साम्राज्य क्योंकि बहुत विशाल था, इसलिए सभी प्रांतों में नियमित समय अंतराल पर राजा का पहुँचना असंभव था। प्रत्येक प्रांत को अधिकारियों में बांटा गया था, लेकिन धीरे धीरे प्रांतीय शासक अत्याचार और उत्पीड़न करने लग गए, जिसका आमजन में विद्रोह हुआ। धीरे धीरे यह विद्रोह विशाल मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण बना। आगे हम देखते हैं नंबर छह, सम्राट अशोक की अहिंसात्मक नीति। सम्राट अशोक के बारे में कहा जाता है कि जिन भी राजाओं के साथ उनके युद्ध होते थे, युद्ध के पश्चात वह जाकर उनसे माफ़ी माँगता था। धीरे धीरे सम्राट अशोक ने युद्ध का त्याग कर दिया और उदारता, दया और सहिष्णुता के साथ शासन करने लगा। सैन्य शक्ति पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। राज की आय का एक बहुत बड़ा हिस्सा लोक कल्याण में खर्च कर दिया गया।
और फिर धीरे धीरे मौर्य साम्राज्य के सैनिकों में रण कौशल समाप्त हो गया। इस तरह यह भी मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण बना। अब आगे हम बढ़ते हैं नंबर सात, दूरस्थ राजधानी। मौर्य साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। यह मौर्य साम्राज्य के केंद्र में नहीं थी। अगर केंद्र में होती तो सभी प्रांतों तक सहजता के साथ पहुँच हो सकती थी। इसका नतीजा यह रहा कि दूर दराज के क्षेत्रों में विद्रोह होने लगे और धीरे धीरे इन विद्रोहियों ने बड़ा रूप धारण कर लिया और मौर्य साम्राज्य के पतन का एक मुख्य कारण बना। नंबर आठ, पारिवारिक फूट। उस समय एक राजा एक से अधिक रानियाँ रख सकता था। अलग अलग रानियों से जन्म लेने वाले पुत्रों के बीच किसी न किसी बात को लेकर झगड़े होते रहते थे या फिर वहाँ पर ऐसे लोग मिल जाते थे जो एक दूसरे के खिलाफ भड़का देते थे। धीरे धीरे उनमें युद्ध शुरू हो जाता और दुश्मनी बढ़ जाती है। तो इसे भी साम्राज्य के पतन के कारणों में से एक देखा जा सकता है। नंबर नौ, बौद्ध धर्म को महत्व। सम्राट अशोक ने केवल बौद्ध धर्म को सबसे अधिक महत्व दिया था। इसका दूरगामी परिणाम यह हुआ कि दूसरे धर्मों के लोग मौर्य वंश के शासकों से दूरी बनाते गए और जैसे ही सम्राट अशोक की मृत्यु हुई, उन्होंने विद्रोह शुरू कर दिया। इस तरह सिर्फ़ बौद्ध धर्म को महत्व देना भी मौर्य साम्राज्य के पतन का मुख्य कारणों में से एक बना। नंबर दस, राष्ट्रभक्ति। हमारे सभी पुराने इतिहासकार लिखते हैं कि प्रशासनिक संगठन और राष्ट्रीय भावना की उनमें कमी आई, जो कि मौर्य साम्राज्य के पतन का एक मुख्य कारण सिद्ध हुआ।